अस्सलाम वालेकुम, welcome to binary classroom. और आज की इस क्लास में हम लोग nested selection structure को पढ़ने वाले हैं। और ये जो हमने तमाम जितने भी सिलेक्शन structures पढ़े हैं उनमें से सबसे कॉम्प्लिकेटेड है और इसको आज हम लोग देखेंगे। तो nested selection structure जो है ये हमारे पास सेम जितने भी हम लोगों ने बाकी structures पढ़ रखे हैं if else वाले वैसे ही वर्क करता है। बस इसमें फ़र्क ये है कि जब हमारे पास एक सिलेक्शन स्ट्रक्चर के अंदर दूसरा सिलेक्शन स्ट्रक्चर भी आ जाए तो ऐसे सिलेक्शन स्ट्रक्चर को बोला जाता है nested selection structure. तो अगर हम लोग if else selection structure की एग्जांपल लें तो अगर मैं उसमें आपको बता सकूं कि if else जब आप लोग उसमें यूज़ करें और if else के अंदर जहाँ पर इफ़ वाला पार्ट है उसके अंदर एक और if else अगर आप यूज़ करें तो ऐसी सिलेक्शन स्ट्रक्चर को बोला जाता है nested selection structure. So a selection structure within a selection structure is called nested selection structure. In nested selection structure the control enter into the inner if only when the outer condition is true. कहते हैं कि जब इनर कंडीशन ट्रू होगी, इनर इफ़ ट्रू होगी, देन आउटर इफ़ जो है वो ट्रू होगी। मतलब क्या इस बात का, यहाँ इस पिक्चर में देखें, ये मेरे पास यहाँ पर देखें तो आपको ब्लॉक्स नज़र आ रहे होंगे if else के, और इसी तरह एक अंदर छोटा सा ब्लॉक नज़र आ रहा होगा, उसके अंदर भी if else ही लिखा हुआ है। तो यहाँ देखें लेबल में हम लोगों ने क्या लिख रखा है, अंदर वाले ब्लॉक को कहा रखा है कि इनर इफ़ है, जबकि आउटर वाले ब्लॉक को कहा रखा है कि वो आउटर इफ़ है। अभी जो हमने लाइन पढ़ी उस बात का मतलब ये है कि जब तक इनर इफ़ ट्रू नहीं होती तो आउटर इफ़ ट्रू नहीं होगी। मतलब ये कि जब हमारे पास ये इनर इफ़ ट्रू होगी देन ही ये कंडीशन ट्रू होगी, नहीं तो ये एल्स की तरफ मूव कर जाता है। ये कहने का मतलब है। The user can use as many if statement inside another if statement. कहते हैं कि जो यूज़र है वो अपनी मन चाही तादाद में इफ़ स्टेटमेंट को यूज़ कर सकता है। मतलब ये जो if else लिखा हुआ है उसके अंदर एक और if else है। इसी तरह यहाँ इस इफ़ के अंदर मैं एक और if else लिख लिख सकता हूँ और उस इफ़ के अंदर मैं एक और if else लिख सकता हूँ, जितनी मैं लिखना चाहूँ, कोई इसमें लिमिट नहीं है। The increase the level of nesting increase the complexity of nested if statement. कहते हैं कि जितने ज़्यादा आप लोग इफ़ स्टेटमेंट को ऐड करते रहेंगे, इफ़ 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 इफ़, तो उतनी ज़्यादा जो है हमारी नेस्टिंग कम्प्लेक्स होती जाएगी, दिक्कत का सामना हम लोगों को पेश करना पड़ सकता है। syntax हमारे पास इसका है नेस्टेड इफ़ का, वो कुछ इस तरह से है, ये सेम है तो if else वाला सही है, बट इसका जो इफ़ वाला पार्ट होगा उसके अंदर हम एक और if else अगर लगा दे तो वो कहला देगा नेस्टेड इफ़। इसी तरह ये जो अंदर वाली स्टेटमेंट है इसके अंदर एक और लिख सकते हैं, लेकिन हम दो तक ही रहते हैं इसको syntax के हद तक। जो अंदर वाला पार्ट होता है उसको बोला जाता है इनर इफ़, जो आउटर वाला पार्ट होता है उसको बोला जाता है आउटर इफ़। फ्लो चार्ट हमारे पास कुछ इसका इस तरह से है कि सबसे पहले तो कंडीशन चेक होती है। कंडीशन के हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज होती है, ट्रू या फॉल्स। तो अगर मेरे पास कंडीशन ट्रू हो जाती है देन अगेन मेरे पास मुकम्मल if else का प्रोसेस रिपीट होगा। जहाँ ये आपको डॉटेड लाइन से एक बॉक्स नज़र आ रहा है, इस एरिया में जितनी भी स्टेटमेंट्स है वो हमारे पास सेम वर्क कर रही है जो हमारा यहाँ पर इनर ब्लॉक था, सही है। और अगर वो हमारे पास फॉल्स हो जाती है तो तब ये वाली स्टेटमेंट चल जाएगी, बस कुछ भी नहीं है बाकी। अब हम इसका छोटा सा एक प्रोग्राम देख लेते हैं। तो प्रोग्राम देखने से पहले मैं आपको इसका ना समझा भी देता हूँ कि एक्चुअल में प्रोग्राम मैं समझाने के वाला हूँ। तो फ़र्ज़ करो कि मेरे पास ना तीन वेरिएबल हैं, एक है ए, दूसरा है बी और तीसरा है सी। अब ये थी अच्छा प्रोग्राम एक्चुअल में मैं ये समझाने जा रहा हूँ कि ना तीन नंबरों में से सबसे छोटा नंबर कौन सा है वो हम लोग किस तरह से पता लगाएंगे। तो फ़र्ज़ करेंगे मेरे पास एक नंबर है ट्वेंटी, एक नंबर है मेरे पास थर्टी फाइव और एक मेरे पास नंबर है थर्टीन, ठीक है। ये थर्टी फाइव हो गया और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ थर्टीन। अब मुझे पता लगाना है कि इन तीनों में से छोटा नंबर कौन सा है, जो कि मुझे इस टाइम थर्टीन नज़र आ रहा है, ऐसे है ना। तो अब लेकिन मुझे प्रोग्राम के थ्रू इसको किस तरह से सॉल्व आउट करना है, तो उसके लिए मुझे तीन वेरिएबल बनाने होंगे, ए, बी और सी। अब इन तीन वेरिएबल में से जो पहले दो वेरिएबल होंगे मैं उनको कंपेयर करूँगा कि क्या जो है वो ए ग्रेटर देन है या लेस देन है, क्योंकि हम छोटा नंबर मालूम कर रहे हैं ना। तो यहाँ पर हम लोग लेस देन बना लेते हैं। क्या ए हमारे पास लेस है बी से? अगर मेरे पास ए लेस है बी से, इसका मतलब ए जो है इन दोनों में से छोटा नंबर है। फिर अगेन अगर मेरे पास छोटा नंबर निकल आता है तो मैं नेक्स्ट उसको सी से कंपेयर करूँगा। बात आ रही है समझ में? यानी कि ए और बी को पहले कंपेयर करेंगे कि इन दोनों में से छोटा कौन सा, हाँ जी कौन सा छोटा है, मुझे तो ये वाला छोटा नज़र आ रहा है, तो ये मैं यहाँ पर दोबारा से लिख दूँगा कौन सा छोटा आया, ट्वेंटी वाला वेरिएबल ए वाला। अब यही जो छोटा आया इन दोनों में से उसी को मैं कंपेयर करा दूंगा सी से। अगेन फिर इन दोनों में से कंपैरिजन होगा, क्या ए छोटा है सी से। इन केस में क्या हो रहा है, मेरे पास जो सी है वो मुझे छोटा नज़र आ रहा है, तो वो जो सी वाली फाइनल वैल्यू होगी वही मेरा छोटा नंबर होगी। तो इस चीज़ को nested selection structure से किया जाएगा। तो बढ़ते हैं हम अपने डेव सी प्लस प्लस में और देखते हैं कि इसको किस तरह से हम लोगों ने कोड करना है। तो मैं आ चुका हूँ डेव सी प्लस प्लस पे, फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, न्यू सोर्स फाइल, और हमारे पास न्यू फाइल आ जाएगी। और यहाँ पर हम लोग अपनी बॉयलर प्लेट कोड लगा लेंगे S T D I O dot H and then int main, और उसके बाद हमारे पास रिटर्न ज़ीरो, सही है। ये करने के बाद हम इसको कंट्रोल एस करेंगे, सेव करेंगे, किस नाम से, स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट लिख लेते हैं। ये हो गया सेव। और उसके बाद हम लोगों ने सबसे पहले तो क्या किया था, तीन वेरिएबल बनाए थे, एक का नाम था ए, एक का नाम था बी और एक का नाम था सी। वेरिएबल बनाने के बाद हम लोगों ने क्या किया था कि एक प्रिंट एफ लगा देते हैं ताकि यूज़र को पता लगे कि भाई वैल्यूज़ को एंटर करो, एंटर थ्री वैल्यूज़, सही है। वैल्यूज़ को एंटर कराने के बाद मैं स्कैन एफ यूज़ करूँगा। स्कैन एफ के अंदर मैं क्या करूँगा, इंटीजर वैल्यूज़ हैं तो तीन फॉर्मेट स्पेसिफायर यहाँ पर बना लेते हैं।
और देन उसको इन तीनों को स्टोर करा लेंगे वेरिएबल ए बी और सी के दरमियान। ए है बी है और सी है। सही है जी, यहाँ तक तो बात समझ में आ रही है। इन तीनों लाइनों में हुआ क्या कि मैंने तीन वेरिएबल बनाए और उन तीनों में वैल्यूज़ यूज़र से इनपुट करा के स्टोर करा ली। अब यहाँ पर हमारी असल कहानी आती है कि हमने इनमें से स्मॉलेस्ट नंबर किस तरह फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले तो मैं इफ़ की if else का syntax लिख लूँगा, if else, सही है। तो ये कुछ इस तरह होगा, ये if else का हमारा syntax अकॉर्डिंग टू जो हम लोगों ने पढ़ चुके हैं। अब इसके अंदर जो है मैं पहले सबसे पहले कंडीशन दूंगा, मुझे छोटा नंबर मालूम करना है तो क्या ए लेस देन है बी के। सबसे पहले ए और बी को कंपेयर करेंगे। अगर तो मेरा ए और बी का कंपैरिजन वो सही आ जाता है देन मैं इसके अंदर फिर से देखो मैं इफ़, इफ़ लगा रहा हूँ, इफ़ लगा रहा हूँ और इसको फिर से मैं कंडीशन के अंदर लिखूँगा और यहाँ पर इसकी एल्स भी तो लिखेंगे ना, तो एल्स और यहाँ पर सही है। यानी कि देखो अब इफ़ के अंदर एक और मैंने मज़ीद इफ़ लगा ली इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए। अब देखो ए और बी में से जो भी मुझे छोटा मिलेगा, फ़र्ज़ करें अगर मुझे ए छोटा अगर मिल जाता है तो मैं उसको कंपेयर करा दूंगा सी के साथ, जैसे अभी हमने एग्जांपल में भी देख लिया, सही है। अब अगर यहाँ पर भी मेरे पास एक जो है वो छोटा ही आ जाता है तो मैं प्रिंट क्या करवाऊँगा, प्रिंट एफ द वैल्यू, बल्कि इस तरह लिख देते हैं the smallest, smallest value is a, और उसके आगे हम लोग यहाँ पर उसकी वैल्यू भी दे देंगे। तो वैल्यूज़ मैं कहाँ से उठाऊँगा, ए से उठा लेंगे, सही है। तो ये हमारे पास हो जाएगा ए की। अब इसी चीज़ को बस मैंने यहाँ से कॉपी करना है, सही है। कॉपी पेस्ट करने की आदत डाला करो, टाइम बच जाता है। ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है, ए छोटा है सी से, इसका मतलब सी जो है वो मेरा छोटा होगा, तो मैं यहाँ पर ए को रिप्लेस कर दूँगा सी से और यहाँ पर भी मैं सी लिख दूँगा, सही है। और बिल्कुल यही चीज़ अगर मैं आऊँ वहाँ पर एल्स में, अब एल्स में ही होगा क्या कि ए बी में से मेरा बी छोटा होगा। अब कहानी आएगी बी को चेक करने की सी के साथ, तो फिर यहाँ पर मैं दोबारा से इफ़ लगाऊंगा और चेक करूँगा कि क्या बी स्मॉलेस्ट है सी से। तो अगर मेरा जो बी है वो सी से स्मॉल हो जाता है, अगर तो है बी जो है वो छोटा हो जाएगा सी से, तो इसका मतलब बी जो है वो मेरा सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है। तो मैं यहीं पर वही लाइन अपनी कॉपी पेस्ट करूँगा और यहाँ पर ए को हटा के बी बना दूँगा और यहाँ पर भी बी कर देंगे। और बिल्कुल इसी तरह अगर जो है वो बी छोटा नहीं होता, इसका मतलब सी अगेन छोटा है मेरे पास, तो मैं यहाँ पर, यहाँ पर फिर से इसको रिप्लेस करके सी कर दूँगा और इसको भी रिप्लेस करके सी कर दूँगा, सही है जी। तो ये हमारे पास प्रोग्राम बन चुका है। इसको मैं छोटा कर लेता हूँ ताकि आप लोग इसका ना स्क्रीनशॉट ले लें, तो अगर किसी ने स्क्रीनशॉट लेना तो इसको ले ले। अब मैं इसको रन करने जा रहा हूँ, तो ये हमारे पास जो है प्रोग्राम रन हो चुके हैं। वो कहते हैं कि एंटर थ्री वैल्यूज़, तो मैं अपनी एग्जांपल वाली थ्री वैल्यूज़ डाल रहा हूँ। सबसे पहले ट्वेंटी, उसके बाद है थर्टी फाइव और देन है थर्टीन। तो वो देखो उसने मुझे कह दिया द स्मॉलेस्ट वैल्यू इज़ सी, जिसकी है थर्टीन। तो ये सी पे मैंने थर्टीन वाली वैल्यू एंटर की थी तो मुझे वहीं आ गया जवाब। तो आप इसको ड्राई एंड रन करके और मज़ीद मज़ीद इनपुट से चेक कर सकते हैं। मैं मैं अभी तक सिर्फ आपको यही इनपुट दिखा रहा हूँ। तो फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और चैप्टर नंबर थ्री भी है हमारा कंप्लीट हो चुका है और नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट करेंगे। तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दो क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर बहुत कम है। तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबाओ, वीडियो को शेयर करके और लाइक कर दो, जो भी करना like comment each and everything. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।